हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है भाई Magnet Brains के शानदार यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हम सभी लोग आपको पढ़ाते हैं, आपको प्रोवाइड करते हैं free of cost high quality educational videos of K twelve, यानी कि किंडरगार्टन से लेकर class 12 तक cbsE बोर्ड इंग्लिश मीडियम के बच्चों को बढ़िया तरीके से पढ़ाया जाता है। साथ ही साथ जो हिंदी मीडियम के हमारे विद्यार्थी हैं, जो क्लास सिक्स से लेकर class 12 हिंदी मीडियम में पढ़ाई कर रहे हैं, UP board, MP board, Bihar board, Rajasthan board, Delhi board, तो भाई वो हमारे Magnet Brains Hindi medium YouTube channel पर जा सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं और बढ़िया वाली पढ़ाई वहां कर सकते हैं, क्योंकि हमारी हिंदी मीडियम की टीम हिंदी मीडियम के प्यारे बच्चों को प्रोवाइड करा रही है hundred percent free of cost high quality content, high quality videos. बढ़िया तरीके से पढ़ाई करो। और हां, अगर दोस्त तुमको करना है नोट्स डाउनलोड, भाई पढ़ाई करने के लिए नोट्स की आवश्यकता तो सबको पड़ती है, तो नोट्स डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तुमको डायरेक्ट एक लिंक मिल जाएगी, नहीं तो तुम हमारी वेबसाइट और एप्लीकेशन पे भी जा सकते हो। वेबसाइट है www.magnetbrains.com, application Google Play Store से इंस्टॉल की जा सकती है। सिक्स से लेकर twelfth class Hindi medium, English medium, सारे सब्जेक्ट्स के बढ़िया वाले नोट्स हमारे पास अवेलेबल हैं। This side Zeeshan, your maths mentor, आप सभी का स्वागत करता हूं। आज इस सेशन में, इस वीडियो में बेटा हम पढ़ने वाले हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, और सीरियसली इस टॉपिक की इतनी इंपॉर्टेंस है because क्या है ना कि ये टॉपिक अगर हमने नहीं पढ़ा तो हम आगे आने वाले एग्जाम्पल्स एंड इवन 5.1 एक्सरसाइज जो रहेगी उसके कई क्वेश्चंस हम सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तो दिमाग खोल के, आंखें खोल के, आंखें और कान तो सब खुले रखते हैं, दिमाग खोल के सुनना, हर एक पॉइंट हर एक डिटेल में चीजें बताऊंगा तुमको, लेकिन उन सबके लिए तुम्हें भैया दिमाग खोलना पड़ेगा। आंखें तो सभी की खुली रहती हैं, है ना, पढ़ वो पाते हैं, समझ वो पाते हैं जो दिमाग खोल के सुनते हैं। तो चलो आज शुरू करते हैं, अपन पढ़ते हैं algebra ऑफ continuous functions. ऐसे फंक्शंस जो कंटिन्यूअस होते हैं उनको हम continuous function बोलते हैं। ऐसे फंक्शंस जिनका ग्राफ ब्रेक नहीं होता उनको हम continuous function बोलते हैं। भैया अगर आपको डिटेल में समझना है तो आप इसी चैप्टर की प्लेलिस्ट ओपन कर सकते हो, आपको डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट मिल जाएगी। चलो पढ़ते हैं थ्योरम्स, ठीक है। तो भैया बात ऐसी है, एडिशन ऑफ continuous function, बहुत दिमाग से सुनना, बहुत ध्यान से सुनना। देखो अगर आपके पास, ध्यान से सुनिएगा बेटा प्लीज यार, प्लीज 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 ध्यान से सुनो। अगर आपके पास दो फंक्शंस है, एक है भैया एफ ऑफ एक्स और एक है बेटा आपके पास फंक्शन जी ऑफ एक्स, और आप कह सकते हो कि सर ये भी कंटिन्यूअस है, ये भी कंटिन्यूअस है। आपने क्या बोला कि सर ये भी कंटिन्यूअस है, ये भी कंटिन्यूअस है, कि sir both are continuous functions, ठीक है, लिख देते हैं बोथ आर continuous functions, ठीक है, ठीक है, बोथ आर continuous functions, ठीक है। अब आपने जब देखा कि यार एक फंक्शन है अपने पास, ठीक है, वो कंटिन्यूअस है, दूसरा फंक्शन है वो भी कंटिन्यूअस है, तो याद रखना बेटा दो continuous functions जो होते हैं अगर हम उनका एडिशन कर दें तो जो रिजल्ट बनेगा वो भी कंटिन्यूअस होगा। मतलब अगर हम इनका एडिशन कर दें f of x plus g of x, अगर हम इनका एडिशन कर दें f of x plus g of x, तो ये जो मिला ना पूरा का पूरा बेटा, ये भी क्या होगा, is also continuous, is also continuous, ठीक है, ये भी कंटिन्यूअस होगा। बात क्लियर है क्या? यस सर। पढ़ते हैं। Let us say f and g are two real functions, दो रियल फंक्शंस है। रियल फंक्शंस का मतलब है भैया डोमेन इनकी रियल नंबर्स है, ठीक है, ठीक है। Are continuous at point A, दोनों भैया कहां पर कंटिन्यूअस है, एट पॉइंट ए। मान के चलो ये दोनों कहां कंटिन्यूअस है, at point A, at x is equal to A. वैसे अपन x is equal to c लेते हैं, कोई बात नहीं, x is equal to a ले लो, ठीक है, x is equal to a, ठीक है सर। ए पॉइंट पर दोनों क्या है सर, कंटिन्यूअस है, दोनों रियल वैल्यूड फंक्शन है, दोनों सेम पॉइंट पर कंटिन्यूअस है, तो दोनों का सम, तो दोनों का sum, then the addition of these two functions f and g is also continuous at a, तो दोनों का जो सम होगा, दोनों को ऐड कर देंगे, ये भी क्या होगा सर, कंटिन्यूअस होगा, is also continuous at point A, at x is equal to a, point A पर कंटिन्यूअस होगा। बात क्लियर है, हंड्रेड परसेंट क्लियर है। आओ देख लेते हैं इसका प्रूफ, मस्त सा प्रूफ है, ठीक है, आओ इसका प्रूफ देख लेते हैं। इरेज करते हैं सर, छोटा सा क्वेश्चन है, एक एग्जांपल भी बताऊंगा इसका भी, ठीक है, डन सर। ये तुम्हारे सामने प्रूफ पूरा का पूरा मैंने छाप दिया है, चलो अपन इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। ध्यान से देखना, बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है। चलो हमने सबसे पहले देखा कि सर हमारे पास एक फंक्शन एफ एक्स है, ये क्या है, एफ एक्स इज कॉन्टिन्यूअस। क्या है sir, f x is continuous, ठीक है, एफ एक्स इज कॉन्टिन्यूअस, ठीक है, कहां पर, at a, at x is equal to a, point A पे है। अपन सी लेते हैं, x is equal to c लेते हैं, पिछले वाले में सी लिया था, इसमें ए ले लो, कोई फर्क नहीं है, आपको सारी चीजें समझ में आनी चाहिए। अगर एफ एक्स कंटिन्यूअस है तो हमें पता है कि एफ एक्स अगर जो भी कंटिन्यूअस होता तो वो L H L R H L वाला भाई प्रोसेस फॉलो करेगा, या फिर नॉर्मल वाला। भाई मान के चलो एफ एक्स जो है वो सिंगल वैल्यूड फंक्शन है। क्या है सर, ये सिंगल वैल्यूड फंक्शन है, सिंगल वैल्यूड फंक्शन। तो अगर एफ एक्स एक सिंगल वैल्यूड फंक्शन है, जी एक्स भी एक सिंगल वैल्यूड फंक्शन है, तो ये कंटिन्यूअस है, ये x is equal to a पे कंटिन्यूअस है। तुमने पढ़ा तो है, मैंने पढ़ाया है कि भैया अगर कोई भी फंक्शन किसी पॉइंट पर कंटिन्यूअस होता है तो उसका अपन को चेक करना पड़ता है कि वो सिंगल वैल्यूड है कि डबल वैल्यूड है। सिंगल वैल्यूड मान लिया तो सिंगल वैल्यूड है तो फिर ये क्या फॉलो कर रहा होगा सर, ये फॉलो कर रहा होगा limit x approaches to a, c नहीं आएगा बेटा, x अप्रोचेस टू ए और एफ एक्स। ये किसके इक्वल होगा बेटा, f of c, f of c नहीं, एफ ऑफ ए के इक्वल होगा। ये बन गई बेटा इक्वेशन नंबर वन। भाई सिंगल वैल्यूड फंक्शन यही तो फॉलो करता। अगर कोई फंक्शन सिंगल वैल्यूड है और this is equal to this आ रहा है तभी तो अपन कंटिन्यूअस कह देते हैं उसको, ठीक है सर। तो ये बेटा पहली लाइन आ गई आपकी, देखो ये पहली लाइन आ गई, ठीक है। ऐसे ही बच्चों, ऐसे ही हमारे पास दूसरा फंक्शन है, एक जी एक्स है, ठीक है, एक जी एक्स है सर, ठीक है, ये भी कंटिन्यूअस है, is also continuous, g x is also continuous. कहां कंटिन्यूअस है सर, Gs is also continuous at same point, at x is equal to a, same point at x is equal to a. Sir a पर ये कॉन्टिन्यूअस है। अच्छा अगर ये कॉन्टिन्यूअस है, इसको भी अपन क्या मान लेते हैं सर? इसको भी मान लेते हैं अपन, ये क्या है? सिंगल वैल्यूड फंक्शन है। क्या मान लेते हैं? सिंगल वैल्यूड फंक्शन, दोनों सिंगल वैल्यूड फंक्शन है, ठीक है। तो अगर ये भी कॉन्टिन्यूअस है तो बेटा ये भी अपन का ये वाला फॉर्मेट फॉलो करेगा, है ना, सिंगल वैल्यूड फंक्शन वाला। कैसे सर? सिंगल वैल्यूड फंक्शन बेटा तभी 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 कॉन्टिन्यूअस होते हैं किसी पॉइंट पर जब वो ये वाला प्रोसेस फॉलो करे, लिमिट वाला। Limit x approaches to x क्या है? ए है ना, तो sir x approaches to a और एफ एक्स किसके इक्वल होता है बेटा? एफ ऑफ सी। हमने तो सी पढ़ा है सर, सी नहीं आएगा। x is equal to a दिया, अगर x is equal to c दिया होता तो यहां c आता और यहां भी c आता, पर ये x is equal to a है तो f ऑफ a। सर ये बन गई अपनी दूसरी इक्वेशन, आप कह सकते हो इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू, ये दो इक्वेशंस बन गई सर। परफेक्ट है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट परफेक्ट है भाई। क्लियर? हाँ सर क्लियर। देखो ये दूसरी आ गई, ये दोनों आ गई है ना, एनसीईआरटी में बस डायरेक्ट लिख के दे देते। अब कैसे आई ये नहीं बताया, कैसे आई मैंने बता दिया आपको। अब सुनो मेरी बात सुनो, as per the theorem, theorem क्या कह रहा है? थ्योरम कह रहा है कि भाई साहब सुनना, थ्योरम कह रहा है कि अगर ये दोनों कॉन्टिन्यूअस हैं, ये कॉन्टिन्यूअस है, ये कॉन्टिन्यूअस है, इससे ये मिला, इससे ये मिला, तो इन दोनों का सम भी कॉन्टिन्यूअस होगा। चलो भैया सम कर देते हैं, f x plus g x, ध्यान से सुनना, f x plus g x, ठीक है। तो थ्योरम क्या कहता है? एज पर थ्योरम, ठीक है, एज पर थ्योरम, थ्योरम क्या कह रहा है देखना, थ्योरम ये कह रहा है सर, ध्यान से सुनना, थ्योरम भैया कह रहे हैं कि इन दोनों का अब फंक्शन का सम क्या होगा? फंक्शन का सम होगा बेटा f of x plus g of x is also continuous, is also continuous, ये बोल रहा है भैया as per theorem is also continuous at x is equal to a. Theorem तो यही बोल रहा है ना? हाँ सर पक्की बात है, श्योर सर हंड्रेड परसेंट पक्की बात है। अब थ्योरम कह रहा है कि ये कॉन्टिन्यूअस होगा। अच्छा इन दोनों का सम ध्यान से सुनना बेटा, f of x plus g of x को अपन ऐसे भी लिख सकते हैं, इन दोनों को अपन ऐसे भी लिख सकते हैं, अगर दोनों को ऐड करना है तो f plus g of x, इन दोनों को अपन ऐसे भी लिख सकते हैं। तो इसकी जगह अपन सीधे सीधे क्या लिख सकते हैं, f plus g of x, है ना, f plus g of x ये लिख दिया, is continuous at, is continuous at x is equal to a, है ना, इसको इरेज कर देंगे, is continuous at x is equal to a. Clear है? हाँ सर क्लियर है भाई। इसको यहां लिख देते हैं और ये प्रूफ करना है। अगर ध्यान से सुनिएगा, अगर ये कंटिन्यूअस है, अगर ये कंटिन्यूअस है तो हमें पता है ये सिंगल वैल्यूड फंक्शन है, हाँ सर, तो ये क्या कर रहा होगा, ये कर रहा होगा sir limit x approaches to a, x approaches to a, x is equal to a है ना, तो x अप्रोचेस टू ए, ठीक है, of f x, f x नहीं, एफ एक्स नहीं, ये एफ एक्स नहीं है, ये है f of f plus g of x, ये है, ठीक है, ये है, ये किसके इक्वल आएगा बेटा, ये किसके इक्वल आएगा, ये आएगा सर, ये आएगा सर, ध्यान से सुनिएगा, ये किसके इक्वल आएगा सर, ये आएगा अपना इक्वल एफ ऑफ, कहां चला गया, f of a, f of a, ठीक है sir, F g of a, भाई एफ ऑफ एक्स जो है, एफ ऑफ एक्स जो है वो एफ ऑफ ए बन गया, तो f plus g of x, x plus g of a बन गया, इसके इक्वल आना चाहिए। चलो इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है, चलो इसको सॉल्व करते हैं बेटा, इसको सॉल्व करते हैं, उठाते हैं। तो इसको लिया हमने लिमिट, ध्यान से सुनना बेटा, इसको लिया अपन ने लिमिट, ठीक है सर, <clears throat> ध्यान से सुनो, लिमिट, हाँ अब ठीक है, limit x approaches to a, ठीक है, और ब्रैकेट में लिख दिया बेटा f plus g of x, ये लिख दिया सर अपन ने, देखो ये लिखा हुआ है x approaches to a f of g of x, सही बात है। अब क्या होता है, ये ब्रेक हो जाएगा, टूट जाएगा अंदर ही अंदर, ठीक है, तो limit x approaches to a, ठीक है, ध्यान से सुनना, अब ब्रेक हो जाएगा ये अंदर, ठीक है, f of x plus g of x, ठीक है बेटा। लिमिट के बारे में एक बात ध्यान रख लो, लिमिट बढ़ जाती है, लिमिट डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है, मतलब लिमिट इसके साथ भी लग जाएगी, लिमिट इसके साथ भी लग जाएगी। तो हमने कहा limit x approaches to a of f of x, ठीक है, plus limit x approaches to a, limit x approaches to a g of x, ठीक है। अपन ने ये क्या करा, लिमिट को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। देखो limit x approaches to c कहां से आ गया यार, ए आना चाहिए ना, एनसीईआरटी में ही गलत दिया गया है, ओहो एनसीईआरटी भैया क्या कर रहे हो, ये ए आएगा। Limit x approaches to a f x, limit x approaches to a f x plus plus limit x approaches to a g x, limit x approaches to a g x. अब बेटा इसको लिमिट अप्लाई करवाओ, लिमिट कैसे अप्लाई करवाओगे, सिंपल है सर, ए है ना, x approaches to ए, तो ये एफ ए हो जाएगा, ये क्या बन जाएगा एफ ए, तो सर ये हो गया एफ ऑफ ए प्लस ये क्या बन जाएगा, x approaches to ए है तो यहां ए आ जाएगा एक्स की जगह, तो ये पूरा का पूरा जी ऑफ ए हो जाएगा। सर क्या हो जाएगा, जी ऑफ ए। अच्छा इसको क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं sir f plus g of a, तो यही तो आ गया, यही तो चाहिए था। लो भैया हो गया प्रूफ, खत्म हो गया प्रूफ। देखो f plus g of a खत्म, समझ रहे हो ना? यस सर। सॉल्व करना शुरू करा यहां से और ये पूरा प्रूव हो गया। तो ऐसे ही बच्चों सब्ट्रैक्शन में आपको करना पड़ेगा। अभी नेक्स्ट जो अपन सीखेंगे वो सब्ट्रैक्शन का होगा, बस वहां पर अपन को माइनस लगाना पड़ेगा बीच में, एफ माइनस जी, यहां माइनस आ जाएगा, यहां माइनस, यहां माइनस, बस कुछ नहीं, बिल्कुल सेम रहेगा, बस माइनस। तुम्हें बस ये याद रखना है सर, तुमको बस ये याद रखना है कि अगर दो फंक्शंस, जैसे मैं तुमको एग्जाम्पल देता हूं, ठीक है, मैं तुमको एक एग्जाम्पल देता हूं, एक है अपने पास एफ एक्स जो है बेटा एक्स प्लस वन, ठीक है, और एक फंक्शन मैंने तुमको दिया f x, sorry g x, ठीक है, एक फंक्शन दिया जी एक्स, ठीक है सर, और ये मैंने तुमको दिया मॉड एक्स, ठीक है। अब मैंने तुमसे पता क्या कहा, मैंने कहा ये फंक्शन बेटा कंटिन्यूअस है, दिस फंक्शन इज कंटिन्यूअस। वैसे ये कंटिन्यूअस है क्योंकि ये एक लीनियर फंक्शन है, लीनियर पॉलिनोमियल। अभी अपन ने पढ़ा था ना पिछले वीडियो में कि लीनियर पॉलिनोमियल, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, जितने भी पॉलिनोमियल फंक्शंस होते हैं वो कंटिन्यूअस होते हैं रियल नंबर्स पे, ठीक है। तो अपन ने लिखा ये एक लीनियर पॉलिनोमियल है, तो लीनियर पॉलिनोमियल का फंक्शन कंटिन्यूअस होता है, is continuous, is continuous at x is equal to c, c ले लेता हूं मैं, ठीक है, सी पर कंटिन्यूअस है। बेटा ये मॉड फंक्शन है, क्या है, मॉड फंक्शन है, मॉड्यूलस फंक्शन है। अब मॉड्यूलस फंक्शन क्या होता है सर, मॉड्यूलस फंक्शन भी वो होता है, कंटिन्यूअस होता है, देख लेना, मॉड्यूलस फंक्शन भी कंटिन्यूअस होता है। चलो अच्छा, मॉड्यूलस फंक्शन नहीं लेना है तो तुम एक्स स्क्वायर ले लो, लो भैया एक्स स्क्वायर ले लो। तो सर एक्स स्क्वायर क्या है, ये भी तो एक पॉलिनोमियल फंक्शन है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, पॉलिनोमियल फंक्शन तो कंटिन्यूअस होता है। तो अपन ने लिखा इस कंटिन्यूअस, ये भी कंटिन्यूअस है क्योंकि पॉलिनोमियल फंक्शन है, at x is equal to c, ये भी सी पर कंटिन्यूअस है, x is equal to c, same point पर दोनों फंक्शन कंटिन्यूअस है। तो बेटा अगर मैं क्वेश्चन दे दूं आपको कि f, ध्यान से सुनना बेटा, <clears throat> मैं आपको दे दूं एच एक्स, एक पॉलिनोमियल दिया एच एक्स और ये दे दिया बेटा x square plus x plus one is, is continuous और नॉट, कंटिन्यूअस और नॉट, बताओ ये कंटिन्यूअस है कि नहीं है, और not at x is equal to c. अगर ये मैं आपको प्रश्न दे दूं तो आपको बस थोड़ा सा दिमाग लगाना है, क्या, थोड़ा सा हल्का सा, क्या कि यार ये तो एक पॉलिनोमियल फंक्शन है, ठीक है, ये क्या है, एक पॉलिनोमियल फंक्शन है, सर ने दे दिया था जी एक्स है तो इसकी जगह अपन ने लिख दिया जी ऑफ एक्स, ठीक है। यार ये एक लीनियर पॉलिनोमियल फंक्शन है, ये भी एक पॉलिनोमियल है, इसकी जगह सर ने क्या लिख दिया था, एफ ऑफ एक्स, ठीक है। यार ये फंक्शन तो कंटिन्यूअस होगा, ये फंक्शन सिर्फ इतना सा एक्स स्क्वायर, ये तो कंटिन्यूअस होगा क्योंकि ये पॉलिनोमियल फंक्शन है, ये फंक्शन भी लीनियर है, ये भी कंटिन्यूअस होगा। अब दो continuous function का जब हम एडिशन करते हैं तो ये जो रिजल्ट आता है ये भी कंटिन्यूअस होगा, मतलब ये भी अपना कंटिन्यूअस है। ऐसे ऐसे हमें अप्लाई करना सीखना है, आगे अपन अप्लाई करेंगे, ठीक है। Next theorem please, next theorem ये रहा बेटा, नेक्स्ट सब्ट्रैक्शन वाला है। जैसे भी अपन ने एडिशन वाला पढ़ा, अब अपन सब्ट्रैक्शन वाला पढ़ लेते हैं कि भैया अगर दो फंक्शंस हैं, एक फंक्शन है आपका, आपका एफ यानी एफ एक्स, दूसरा फंक्शन है जी यानी जी एक्स, दोनों रियल वैल्यूड फंक्शन है, दोनों कंटिन्यूअस है x is equal to a पर, x is equal to a दिया होगा, हाँ x is equal to a पर दोनों कंटिन्यूअस है। तो अब इन दोनों फंक्शन के डिफरेंस जो आएगा वो भी कंटिन्यूअस होगा सर, हंड्रेड परसेंट। कैसे सर? हमारे पास एक फंक्शन है एफ एक्स, हमारे पास दूसरा फंक्शन है जी एक्स, है ना, हमारे पास एक फंक्शन है एफ एक्स, एक फंक्शन है जी एक्स, ये दोनों क्या है सर? ये दोनों कॉन्टिन्यूअस हैं, दोनों क्या है सर? कॉन्टिन्यूअस है, ठीक है।
दोनों कॉन्टिन्यूअस है काय पर? At x is equal to c या x is equal to a, आपको जो लेना हो आप वो ले सकते हो, है ना। बस ध्यान रखना रियल वैल्यूड फंक्शन है तो ये ये, ये जो आपने पॉइंट लिया ना ये रियल नंबर होना चाहिए, ठीक है, a is a real number, ठीक है। अब मैंने कहा कि चलो ये भी रियल है, x is equal to a पे ये भी कंटिन्यूअस है, ये भी कंटिन्यूअस है, चलो इन दोनों का सब्ट्रैक्शन करते हैं। तो मैंने f of x से g of x को सब्ट्रैक्ट कर दिया। अब ये एक फंक्शन मिल गया मुझे और मैंने इसका नाम दे दिया h of x। मैंने कहा यार ये एक फंक्शन है मेरे पास h of x, ये कैसे आया? ये this minus this, जिससे जिसको माइनस किया दोनों ही कंटिन्यूअस है। तो भैया ये जो एच एक्स आया इनका माइनस करने पर, ये जो भी रिजल्ट आया अपने पास, ये पूरा का पूरा बेटा ये भी क्या होगा? कंटिन्यूअस होगा। क्या होगा बेटा? कंटिन्यूअस होगा। कहां पर? सेम पॉइंट पर, at x is equal to a पर। समझ गए? जैसे दो continuous functions के सम को हमने एक नए फंक्शन के तौर पे ट्रीट किया कि भैया एफ एक्स तुम भी कंटिन्यूअस हो, जी एक्स तुम भी कंटिन्यूअस हो, चलो ऐड हो जाओ। ऐड होके तीसरा फंक्शन आया, एक नया फंक्शन आ गया। कैसे आया वो? दो continuous function के एडिशन के बाद जो नया फंक्शन आया वो भी कंटिन्यूअस होगा। सेम यहां है, एक एफ एक्स है, एक जी एक्स है, दोनों कंटिन्यूअस है x is equal to a पर, दोनों कंटिन्यूअस है अपनी अपनी जगह, दोनों कंटिन्यूअस है। अब दो continuous functions का अगर हम डिफरेंस निकालें, f x minus g x निकाल दो या g x minus f x निकाल दो, उससे फर्क नहीं पड़ता। तो अब जो आएगा नया फंक्शन, ये जो नया फंक्शन आया जिसको हमने एच एक्स बोल दिया, ये भी कंटिन्यूअस होगा same point x is equal to a पर। प्रूफ बिल्कुल सेम है, बिल्कुल इजी प्रूफ है बेटा, ये बिल्कुल वही प्रूफ है, same to same, same to same. अगर हमारे पास एक एफ एक्स है जो कंटिन्यूअस है x is equal to a पे, तो ये सिंगल वैल्यूड फंक्शन है, मान लो सिंगल वैल्यूड फंक्शन है, तो अपन क्या लिखेंगे बेटा? अपन लिखेंगे sir limit x approaches to a, x approaches to a f x किसके इक्वल होगा बेटा? एफ ऑफ ए के इक्वल होगा, एफ ऑफ सी नहीं, एफ ऑफ ए, ठीक है, डन सर। ऐसे ही बच्चों हमारे पास एक फंक्शन है जी एक्स, वो भी कंटिन्यूअस है काहे पे बेटा? Same point x is equal to a पे कंटिन्यूअस है, जैसे ये x is equal to a पे, तो ये भी यही वाला कंडीशन फॉलो करेगा, ये भी रूल फॉलो करेगा। क्या? Limit x approaches to a g x है ना, x approaches to a g x is equal to f of f of a, f of a. समझ में आ गई बात? यस सर बिल्कुल है। तो जब ये दोनों ही ये वाले फॉर्मेट फॉलो कर रहे हैं तो अपन क्या बोल सकते हैं? अपन बोल सकते हैं, ध्यान से सुनना, ये भी अपन लिख लेते हैं सर, ये इक्वेशन नंबर वन, ये इक्वेशन नंबर टू, ठीक है, डन सर। ध्यान से सुनना बेटा, जी सर जल्दी से देखो, इक्वेशन वन और इक्वेशन टू आ गया, ठीक है सर। अब अपन को as per question, as per the theorem, as per the theorem हमें प्रूव करना है कि जो कि जो नया फंक्शन आया f x minus g x, जो नया फंक्शन आया ये f x minus g x, ये जो फंक्शन आया इस फंक्शन का भी पाथ कंटिन्यूअस है ए पर, है ना। This is also continuous at x is equal to a. ये, ये भैया हमारा क्वेश्चन है, ये हमारा थ्योरम है। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसको क्या कर सकते हैं, इसको अपन ऐसे लिख सकते हैं ना, f minus g, f minus g bracket x। हाँ सर, और अगर ये कंटिन्यूअस है तो ये भी भाई ये थ्योरम ये फॉलो करेगा, कौन सा, लिमिट वाला। तो limit, limit x approaches to a, क्योंकि सेम ए पर ही कंटिन्यूअस है ये, है ना, ये ए पर ही कंटिन्यूअस है। और बेटा bracket f minus g of x, f x नहीं आएगा, f minus g of x, ये है फंक्शन पूरा, ये लिख दिया। किसके इक्वल होगा बेटा, एफ ऑफ ए, नहीं sir, f minus g of a, ये इसके इक्वल होगा। ये प्रूफ कराना है अपन को, चलो यहां से शुरू करते हैं, ठीक है। Let us start with this. तो limit x approaches to a bracket, बेटा इसको अंदर सेपरेट कर दो, f x minus g of x, ठीक है सर। लिमिट अलग अलग हो जाएगा, लिमिट इसके साथ इसके साथ, तो ये हो जाएगा बेटा limit x approaches to a for f x minus limit x approaches to a for g x, ठीक है। दोनों अलग अलग लिमिट कर दिए, क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। अब ये लिमिट अलग है, ये लिमिट अलग है, ध्यान से सुनना सर। हम क्या करते हैं इसको, कुछ नहीं यार, ये तो बेसिक सी चीज है। यहां पर क्या है, एफ ऑफ एक्स है, ए, ए, एक्स जो है ए को अप्रोच कर रहा है, यहां ए लिख दो, एफ ऑफ एक्स जो है वो एफ ऑफ ए बन जाएगा, ए चला जाएगा, तो सर ये हो गया एफ ऑफ ए, है ना। यहां अप्रोचिंग क्या हो रही है, एक्स अप्रोच कर रहा है ए को, g of x g of a बन जाएगा, ये पूरा का पूरा जी ऑफ ए बन गया। और बेटा इसको अपन ऐसे लिख सकते हैं क्या, f minus g of a, हाँ सर लो भैया हो गया, f minus g of a आ गया, खत्म। यहां से शुरू करा, ये खत्म हो गया, लो भैया खत्म। समझ में आ गई बात? यस सर समझ में आ गई बात। अरे भाई व्हाइट कलर कहां है, एनसीईआरटी क्या कर रहे हो यार तुम, इतना भयंकर घपला। देखो एक ही जगह सी लिख के बैठे हैं, कोई बात नहीं, होता है होता है, ठीक है, डन सर। चलो भाई जल्दी से देख लो, क्लियर? यस सर क्लियर। चलो भाई तो ये कंप्लीट हो गया। ये कौन सा कंप्लीट हुआ बेटा, सब्ट्रैक्शन वाला, एडिशन वाला कर लिया, सब्ट्रैक्शन वाला कर लिया। अब, अब क्या करें, अब क्या करें सर, अब करते हैं अपन, बताओ जल्दी से, अब करते हैं अपन मल्टीप्लिकेशन वाला। जी हाँ, एग्जाम्पल लेना है क्या? हाँ सर एक एग्जाम्पल दे दो। तो बेटा एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, ठीक है, एक एग्जाम्पल ले लेते हैं आपके लिए प्यारा सा सब्ट्रैक्शन वाला, ठीक है, डन सर। अच्छा ध्यान रखना, मॉड फंक्शन जो होता है वो कंटिन्यूअस होता है, ठीक है, मॉड फंक्शन कंटिन्यूअस होता है, अपन पढ़ चुके हैं। एग्जाम्पल देता हूं तुम्हें, मैंने एक तुमको एच एक्स, एक मैंने तुमको एक वो दिया फंक्शन, ठीक है, और मैंने ये दिया मॉड एक्स plus x square. अब मैंने कहा बता, प्रूव करो कि ये फंक्शन कंटिन्यूअस है कि नहीं है। अब तुम्हारा दिमाग चला, तुमने कहा यार ये फंक्शन कंटिन्यूअस है कि नहीं है ये पता करना है। तुमने बस कुछ नहीं देखा, तुमने देखा ये जो फंक्शन दिया है ना सर ने, ये दो फंक्शन के मिक्स होने से, दो फंक्शन के सब्ट्रैक्ट होने से बना है, है ना, दो फंक्शन के सब्ट्रैक्ट होने से बना है। देखो एक मॉड फंक्शन हो गया और एक एक्स स्क्वायर फंक्शन हो गया। ये क्या हुआ सर, ये मॉड फंक्शन है, मॉड्यूलस फंक्शन है, है ना, मॉड्यूलस फंक्शन है। और ये क्या है सर, ये क्वाड्रेटिक फंक्शन है, यानी अपन पॉलिनोमियल फंक्शन कह सकते हैं सीधा। अब सर मॉड फंक्शन भी कंटिन्यूअस होता है, पॉलिनोमियल फंक्शन भी कंटिन्यूअस होता है। तो इसका मतलब इसको अगर अपन ने एफ एक्स मान लिया, इसको अगर अपन ने लेट कर लिया एफ एक्स और इसको अपन ने कर, लेट कर लिया जी एक्स, मान के चलो सर हमारे पास, मान के चलो थोड़ी देर के लिए f x is equal to हमारे पास एक मॉड फंक्शन है मॉड ऑफ एक्स, और जी एक्स हमारे पास दूसरा फंक्शन है g x is equal to x square. अब अगर हम एफ एक्स फंक्शन को कह सकते हैं कंटिन्यूअस है, एफ एक्स इज कंटिन्यूअस क्योंकि मॉड फंक्शन है sir, f x is continuous, ठीक है सर, एफ एक्स कंटिन्यूअस है। हमने कह दिया जी एक्स भी कंटिन्यूअस है सर, क्यों है जी एक्स, क्योंकि एक पॉलिनोमियल फंक्शन है, g x is also continuous, ठीक है सर, कंटिन्यूअस है, ये भी कंटिन्यूअस है, ये भी कंटिन्यूअस है। At x is equal to a मान लो, x is equal to c मान लो, तुम्हारी मर्जी, at x is equal to a मान लो, ठीक है, ये रियल नंबर है, कोई भी रियल नंबर हो सकता है। तो इन दोनों का सब्ट्रैक्शन भी कंटिन्यूअस होगा, ये तो अपन ने रूल पढ़ा है, थ्योरम पढ़ा है कि सर अगर इनका सब्ट्रैक्शन हो रहा है f x minus g x, तो एफ एक्स क्या है बेटा, मॉड एक्स है, माइनस जी एक्स क्या है बेटा, जी एक्स एक्स स्क्वायर है। तो सर ये भी तो कंटिन्यूअस होगा, is also continuous, ji sir is also continuous, तो दिस इज ऑल्सो कंटिन्यूअस, ठीक है। रीजन पता है ना, रीजन आपको लिखना है, because one function is f x which is mod function, it is also continuous, other function is g x which is x square यानी पॉलिनोमियल फंक्शन, पॉलिनोमियल फंक्शन भी कंटिन्यूअस होता है। F x minus g x, ये थ्योरम बता रहा है कि भैया ये दो कॉन्टिन्यूअस फंक्शंस के अगर आप सब्ट्रैक्शन करेंगे तो जो रिजल्ट आएगा, this minus this, this minus this, ये जो रिजल्ट आया mod x minus x square, ये भी हमारा एक continuous function होगा। नेक्स्ट पे चलते हैं बेटा, मूविंग ऑन टू नेक्स्ट, है ना, सब्ट्रैक्शन हो गया, एडिशन हो गया, अब चलते हैं बेटा अपन मल्टीप्लिकेशन पे, ठीक है, बिल्कुल वही है, बिल्कुल वही है सर। हमारे पास दो फंक्शंस हैं, एक है एफ एक्स, ठीक है, एक है सर जी एक्स, ठीक है, दोनों फंक्शन आपस में क्या है सर, दोनों कॉन्टिन्यूअस है, हमने लिख दिया दोनों कॉन्टिन्यूअस है, ठीक है, दोनों कॉन्टिन्यूअस है, कहां, at x is equal to a, at x is equal to a, ठीक है, किसी एक पॉइंट ए पर कॉन्टिन्यूअस है, ए अपना रियल होना चाहिए क्योंकि रियल वैल्यूड फंक्शन है, ठीक है। अब एफ एक्स, अभी अपन ने क्या पढ़ा, एफ एक्स और ये कंटिन्यूअस, ये कंटिन्यूअस, दोनों कंटिन्यूअस को जोड़ देंगे तो ये भी पूरा का पूरा जो नया फंक्शन बन के आएगा ये क्या होगा sir, this is h x ये भी कंटिन्यूअस होगा, ये तो एडिशन आया, ठीक है। अगर मैंने इनका सब्ट्रैक्शन कर दिया f x minus g x, तो क्या होगा, ये जो पूरा आया सर, मान के चलो मैंने इसको पी एक्स बोल दिया, तो ये भी बेटा क्या होगा, जैसे ये अपना कॉन्टिन्यूअस है, ध्यान से सुनो, ये भी अपना कॉन्टिन्यूअस है तो ये भी अपना कंटिन्यूअस होगा, क्योंकि दो कंटिन्यूअस का एडिशन कंटिन्यूअस होगा, दो continuous functions का सब्ट्रैक्शन, ये पूरा का पूरा जो है ये भी कॉन्टिन्यूअस होगा। ऐसे ही बच्चों मल्टीप्लिकेशन की बारी आ गई, किसकी बारी आ गई बेटा, मल्टीप्लिकेशन की, ठीक है। अगर मैं कहूं कि मैं एक continuous function एफ एक्स लेता हूं, एक और continuous function जी एक्स लेता हूं, इन दोनों का करा देता हूं मल्टीप्लाई, इन दोनों का करा देता हूं मल्टीप्लाई, तो अब दो continuous functions का अगर हमने मल्टीप्लाई करा दिया तो ये जो रिजल्ट बना ये भी कॉन्टिन्यूअस है, इसको अपन कह देते हैं जी, जी एक्स हो गया, पी एक्स क्यू एक्स बोल देते हैं, चलो ये क्यू एक्स हो गया, तो सर ये भी अपना क्या होगा, सर ये भी अपना कॉन्टिन्यूअस होगा। बात क्लियर है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है, सटीक क्लियर है, मजेदार तरीके से क्लियर है, ठीक है, डन सर। चलो भाई ये तो कंप्लीट हो गया सर, है ना। अब इसका प्रूफ देख लेते हैं, प्रूफ भी देखेंगे, एग्जाम्पल, चलो पहले एग्जाम्पल देख लेते हैं, ठीक है, पहले अपन एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। देखो सर ध्यान से सुनना, हमारे पास, हमारे पास सर एक है, आ, कहां चला गया, हाँ एक है हमारे पास, let us से बेटा, हम्म, एक्स स्क्वायर प्लस वन, ठीक है, और ये हमारे पास एफ एक्स, क्या है सर, ये हमारे पास एक एफ एक्स है, एक, एक आप कह सकते हो फंक्शन है, पॉलिनोमियल फंक्शन है ना, एक्स स्क्वायर प्लस वन ये पॉलिनोमियल फंक्शन है। एक और फंक्शन है हमारे पास जी एक्स, ठीक है सर, ठीक है, जी एक्स एक और फंक्शन है, और ये है बेटा साइन एक्स, क्या है, sine x, done. Yes sir, sine x भी बेटा एक ऐसा फंक्शन होता है जो बेसिकली कंटिन्यूअस होता है, कंटिन्यूअस होगा, sine x is also continuous, ये याद रखना आप अपने पास, ठीक है। साइन एक्स और कॉस एक्स दो फंक्शंस होते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस जो कंटिन्यूअस होते हैं, टेन कंटिन्यूअस नहीं होता है ना, कॉट कंटिन्यूअस नहीं होता, सेक कंटिन्यूअस नहीं होता, ये सब मैं बताऊंगा भी आपको बाद में, ठीक है, डन सर। अब मैंने आपसे कहा, ध्यान से सुनना, ये तो मैंने लिख दिया ऐसे ही, अब मैं आपको एक फंक्शन दे रहा हूं एच एक्स, ठीक है, और मैंने कहा बेटा ये फंक्शन पता क्या है, क्या है सर, ये फंक्शन है sine x into x square plus one. अब मैंने कहा बेटा बताओ क्या ये कॉन्टिन्यूअस होगा, क्या ये फंक्शन, पूरा फंक्शन एच एक्स जो है कॉन्टिन्यूअस होगा? अब तुम्हारा दिमाग चलना चाहिए क्या कि यार प्रूफ करने की जरूरत नहीं है, इधर इधर बस दिमाग लगाना है, थ्योरम याद करना है तुमको कि यार ये मल्टीप्लाई में है, ठीक है, ये तो खुद एक आप खुद एक फंक्शन हो रहा है, ये भी खुद एक अलग फंक्शन हो रहा है, ये आपको लिख के नहीं दिया जाएगा, ये छुपा लिया जाएगा, बस ये दिया जाएगा, दिमाग चलाना पड़ेगा। तो मैं यार ये समझना चाहिए कि ये क्या है, ये साइन फंक्शन है, ये तो एक continuous function है, तो तुमने क्या लिखा, इसको मान लिया तुमने यार कि चलो अपन इसको एफ एक्स मान लेते हैं कि ये f x is equal to अपने पास एक फंक्शन साइन एक्स है, लेट कर लिया, let f x is equal to sine x. तुमने दूसरा देखा एक्स स्क्वायर प्लस वन, यार ये भी पॉलिनोमियल फंक्शन है, ये भी पॉलिनोमियल फंक्शन है, और ये पॉलिनोमियल फंक्शन तो कंटिन्यूअस होते हैं, तो तुमने जी एक्स को लेट कर लिया, let g x is equal to x square plus one.
इतना क्लियर है? हाँ सर, तुमने एफ एक्स को ये मान लिया, जी एक्स को ये मान लिया, ठीक है। अब तुमने ध्यान से देखा यार, ये जो फंक्शन अपना एच एक्स है ना, जो फंक्शन अपन को एच एक्स दिया, ध्यान से सुनना, ये दोनों क्या हैं? ये दोनों कॉन्टिन्यूअस हैं बेटा, ये दोनों क्या हैं? ये दोनों कॉन्टिन्यूअस हैं at point x is equal to a, दोनों कंटिन्यूअस हैं, ठीक है। तुमने देखा एच एक्स जो है ना, ये sine x into x square plus one, तो साइन एक्स तो अपना एफ एक्स हो गया, ठीक है सर, साइन एक्स अपना एफ एक्स हो गया, ठीक है, into x square plus one ये जी एक्स हो गया। अरे भैया दो फंक्शंस के मल्टीप्लाई करने पर हमारा क्वेश्चन वाला फंक्शन बन रहा है, तो हमें तो पता है कि ये कंटिन्यूअस है, ये कंटिन्यूअस है, continuous function into continuous function बनके जो नया फंक्शन बनता है वो भी कंटिन्यूअस होता है, बस खत्म हो गई बात। That h x is the product of two continuous functions, therefore hx is also continuous, खत्म। यही तो है बेटा कि अगर दो फंक्शंस कंटिन्यूअस है fx और gx अलग अलग, तो इन दोनों का मल्टीप्लाई भी जो भी होगा वो भी कंटिन्यूअस होगा। बात क्लियर हो गई? यस सर, क्लियर हो गई। आगे चलते हैं बेटा, ठीक है। तो सर यहां पर इसकी प्रूफ है, आप प्रूफ देख सकते हो, प्रूविंग देख लो बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है प्रूफ, ठीक है, ये प्रूफ है, अच्छे से देख लो। करा दूं क्या जल्दी से? हाँ सर करा दो आप एक बारी। चलो देखो, हमें पता है कि f ऑफ x जो है वो क्या है, ये कंटिन्यूअस है, और अगर ये कंटिन्यूअस है तो बेटा हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा सर लिमिट x किस पर कंटिन्यूअस है, x is equal to a पर कंटिन्यूअस लेके चल रहे हैं अपन, ठीक है। Limit x approaches to a, जिस पर लिखकर चलते हैं वही a आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद बेटा अपन लिखेंगे f of x, single valued function मान के चल रहे हैं, L H L R H L वाला नहीं, तो ये किसके इक्वल होगा, एफ ऑफ सी नहीं, एफ ऑफ ए के इक्वल होगा, ठीक है, डन। नेक्स्ट, हाँ भाई हमारे पास एक और फंक्शन है gx, ठीक है, ये भी सर क्या है, ये भी एक continuous function है, तो इस, ये क्या देगा बेटा अपन को, ये देगा limit x approaches to a for gx, है ना, for gx, for gx is equal to g of a, is equal to g of a, ये दोनों आ गए अपने पास, ठीक है। अब हमें अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इन दोनों के product f f x into g x, जो हमें प्रोडक्ट करना है f x into g x, क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, f into g of x, हाँ सर ऐसे लिख सकते हैं, f into g of x हम ऐसे लिख सकते हैं सर, बिल्कुल सही बात है। अब समझना बात को, अगर ये वाला फंक्शन कंटिन्यूअस है तो अपन को क्या प्रूव करना है, ये फंक्शन अपन को प्रूव करना है कि ये कंटिन्यूअस है। अगर ये फंक्शन कंटिन्यूअस है तो हमें प्रूव करना होगा limit x approaches to a for f g of x is equal to f g of a, f g of, ये फंक्शन है एफ जी ऑफ ए, ठीक है भाई। एफ एक्स ये कंटिन्यूअस है तो यहां एफ एक्स आ गया, यहां एफ ए आ गया, एफ एक्स ये एफ जी एक्स है तो यहां एफ जी एक्स आ गया, यहां एफ जी आ गया। तो ये प्रूव करना है, अपन यहां से उठा, उठा के चलेंगे बेटा, है ना। We will start from here, हम यहां से स्टार्ट करेंगे और यहां पे आएंगे। कैसे आएंगे देखो बेटा, इसको उठाते हैं, ठीक है।
Let us begin with this limit, ठीक है sir, limit x approaches to a. Sir इन दोनों को ध्यान से सुनना, इन दोनों को अपन ने लिखा, चलो अच्छा फिलहाल ऐसे ही लिख देते हैं, f into g of x, ठीक है, इन दोनों को अपन अलग अलग लिख सकते हैं, अंदर ही अभी अलग अलग, ठीक है। Limit x approaches to a bracket f of x into f of g, f को x के साथ लिख दो इंटू g को x के साथ लिख दो, ठीक है, f of x into g of x, ठीक है, डन है सर, बिल्कुल डन है। अब हम क्या करेंगे, ये लिमिट बढ़ जाएगी, लिमिट डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी, limit x approaches to a with f x, ठीक है sir, f of x into multiply ना बीच में, फिर limit this with g x, हाँ सर लिमिट दिस यानी x approaches to a with g of x, g x, मतलब ये इसके साथ हो गई मल्टीप्लाई, ये इसके साथ हो गई, ठीक है सर। अब लिमिट्स जब हम लगा देते हैं सिंगल वाली वैल्यू वाली फंक्शन में तो इजी होता है, x approaches to a, x approach करा दो तो बेटा f ऑफ x बन जाएगा f of a, done sir, into इसको अप्रोच करा दो x अप्रोच टू a तो जी एक्स बन जाएगा g a, sir g of a, और बेटा इन दोनों को हम लिख सकते हैं f into g of a, f into g of a, है ना, f into g of a। और बेटा यही हमें प्रूफ करना था, देखो यही प्रूफ कर दिया, that's it, solve हो गया, खत्म, छोटी सी चीज थी, ठीक है, डन सर। अब हम चलते हैं लास्ट वाले थ्योरम पे जो हमारा डिवीजन वाला है, आपको पता ही होगा, बस इसमें एक चीज खास है, थोड़ी सी ध्यान रखने वाली बात जो आपको ऑल्दो आती होगी, कोई बड़ी बात नहीं है। ये आ गया बेटा हमारा थ्योरम नंबर चौथा, this is division of continuous functions. Continuous functions का अगर आप डिवीजन कर रहे हो तो रिजल्ट जो आएगा वो भी कंटिन्यूअस होगा, बिल्कुल वही चीज चल रही। दो continuous functions हैं, अगर दोनों को ऐड कर दो जो रिजल्ट आएगा वो भी कंटिन्यूअस है। दो continuous functions हैं, सब्ट्रैक्ट कर दो जो रिजल्ट आएगा वो भी कंटिन्यूअस है। दो continuous functions हैं, दोनों का मल्टीप्लिकेशन कर दो जो रिजल्ट आएगा वो भी कंटिन्यूअस है। ऐसे ही दो continuous functions हैं एफ एक्स और जी एक्स, दोनों का डिवीजन कर दो, जो रिजल्ट बनेगा जैसा दिखेगा वो पूरा का पूरा कंटिन्यूअस होगा। चलो ये और देख लेते हैं सर, ठीक है, इसको और देख लेते हैं जल्दी से। समझ आ रही है बात? यस सर समझ आ रही है, बिल्कुल समझ आ रही है। चलो स्टार्ट करते हैं। तो सर जी हमने दो फंक्शंस लिए, एक लिया एफ एक्स और एक लिया बेटा जी जी एक्स। डन, बिल्कुल सर डन। आगे चलते हैं। अब दोनों कॉन्टिन्यूअस है तो दोनों का डिवीजन करते हैं, f of x upon g of x, ये कर दो। अगर ये करा तो आपको ध्यान रखना है बेटा जी ऑफ एक्स जीरो नहीं होना चाहिए, ये अगर नीचे जीरो हो गया तो f of x upon zero ये तो not define हो जाएगा। तो ये भी अपना क्या होगा बेटा, ये भी अपना कंटिन्यूअस होने वाला है। और अगर उल्टा करना है, जी ऑफ एक्स को एफ ऑफ एक्स को डिवाइड कर दो, g of x divided by f of x, तो सर ये क्या होगा, नीचे एफ ऑफ एक्स ये भी अपना जीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए, इस कंडीशन में ये जीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए, तो ये भी अपना क्या होगा बेटा, कॉन्टिन्यूअस। ये भी क्या होगा बेटा, कॉन्टिन्यूअस। बात क्लियर है, हंड्रेड परसेंट क्लियर है, ठीक है। ये क्या है सर, कॉन्टिन्यूअस है x is equal to a पे। ये क्या है, ये भी कॉन्टिन्यूअस है x is equal to a पे, दोनों continuous functions हैं। दोनों को अगर हमने डिवाइड कर दिया f x upon g x या g x upon f x करके, जैसे भी डिवाइड करना है, बस ये ध्यान रखना जो डिनोमिनेटर में आएगा वो जीरो नहीं होना चाहिए। तो ये डिवीजन करके जो भी आया ये भी हमारा कॉन्टिन्यूअस होगा, ये भी हमारा कॉन्टिन्यूअस होगा। बिल्कुल बेसिक सा एग्जाम्पल ले लेते हैं एक, ठीक है सर, एक एग्जाम्पल लगा के दिखाता हूं तुमको, ठीक है। एक आपको वो दिया मैंने, एक फंक्शन दिया मैंने, मैंने कहा h x is equal to, एक फंक्शन दिया मैंने h x is equal to x minus a upon x square. अब मैंने कहा बेटा प्रूफ करो कि ये हमारा कॉन्टिन्यूअस है, है ना, x minus one upon x square या एक्स क्यूब ले लेते हैं। मैंने कहा बेटा ये प्रूफ करो कि ये कॉन्टिन्यूअस है x is equal to a पर। अब तुम्हें सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, तुम्हें थोड़ा सा दिमाग लगाना है, थोड़ा सा क्या, तुम्हें थोड़ा सा झांकना है इसके न्यूमरेटर पर। तुमने न्यूमरेटर देखा, न्यूमरेटर है x minus one, तुमने कहा चलो इसको लेट कर लेते हैं अपन एफ एक्स। क्या लेट कर लेते हैं इसको, एफ एक्स, ठीक है, f x is equal to x minus one, ठीक है। नीचे एक्स क्यूब है, तुमने कहा यार इसको चलो जी एक्स लेट कर लेते हैं, g x is equal to x cube. अब तुमने कहा कि यार ये तो लीनियर पॉलिनोमियल है, एक्स माइनस वन एक लीनियर पॉलिनोमियल है, है तो पॉलिनोमियल, हाँ सर, तो ये तो कंटिन्यूअस होगा, ठीक है सर। तुमने लिख दिया ये तो कंटिन्यूअस है सर, काहे पे x is equal to a पे कंटिन्यूअस है। तुमने देखा यार जो दूसरा वाला जी एक्स आया एक्स क्यूब, ये जीरो नहीं है, ये एक्स क्यूब है। तुमने देखा यार ये भी कॉन्टिन्यूअस है, हाँ, तो तुमने इसको भी कॉन्टिन्यूअस, क्योंकि ये क्यूबिक है, क्यूबिक फंक्शन है, तो तुमने इसको भी कॉन्टिन्यूअस लिख दिया सर। क्या लिखा, इसको भी कॉन्टिन्यूअस लिखा। जैसे ही तुमने कॉन्टिन्यूअस कॉन्टिन्यूअस लिखा, तुम समझ गए बेटा कि f x upon g x जो आएगा, f x upon g x दो continuous functions का जब डिवीजन होता है, जो x minus one upon x cube आया, ये इन दोनों के कॉन्टिन्यूअस होने की वजह से ये भी कॉन्टिन्यूअस होगा, यानी एच एक्स, ये पूरा का पूरा एच एक्स है, तो ये भी कॉन्टिन्यूअस होगा। काहे पर, h x is continuous, h x is also continuous, कहां पर बेटा, is also continuous at x is equal to a। ध्यान रखना x is equal to a, a real number तो है, एक रियल नंबर तो है, बस एक बात ध्यान रखना कि जो नीचे है ना वो एक, वो जीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए। मतलब हम समझ गए कि एक्स क्यूब जो है वो जीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए, मतलब जो एक्स है वो जीरो नहीं होना चाहिए। एक्स ए है, कोई भी रियल नंबर हो, बस एक्स जो है ना जीरो नहीं हो बेटा, मतलब x is a any real number other than zero, क्योंकि अगर एक्स जीरो हो गया तो एक्स यहां जीरो रखने पर जीरो का क्यूब नीचे जीरो हो जाएगा, सब बर्बाद हो जाएगा। ध्यान रखना अपॉन वाली चीज को जीरो होने से बचाना है, ठीक है, डन है क्या? यस सर। चलो ये भी कंप्लीट हो गया बेटा डिवीजन वाला। अब हमें बहुत इंपॉर्टेंट चीजें पढ़नी है, and that is composition अभी हमने दो continuous functions का एडिशन समझ लिया कि भैया दो continuous functions को ऐड करो, जो आंसर आएगा, जो रिजल्ट आएगा वो भी कंटिन्यूअस होगा। फिर हमने सीख लिया दो continuous functions, जो एक fx और एक f, gx, ये दोनों कंटिन्यूअस है, अगर इनका सब्ट्रैक्शन करेंगे तो जो आंसर आएगा वो भी कंटिन्यूअस होगा। फिर हमने सीखा मल्टीप्लिकेशन कि एक फंक्शन है fx जो कंटिन्यूअस है, एक दूसरा फंक्शन है gx वो भी कंटिन्यूअस है, x is equal to a पर, दोनों का मल्टीप्लाई कर दिया, जो रिजल्ट आया वो भी कंटिन्यूअस होगा x is equal to a पर। चौथा ये पढ़ लिया डिवीजन वाला, क्लियर है, प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड ये पढ़ लिया। अब हम पढ़ेंगे कॉम्पोजिशन। अब हम पढ़ेंगे बेटा कॉम्पोजिशन ऑफ फंक्शंस। क्या पढ़ेंगे, ये तो इसका डिवीजन का प्रूफ है, देख लेना बेटा। अब हमें पढ़ना है algebra ऑफ कॉम्पोजिट फंक्शंस, या आप कह सकते हो कॉम्पोजिशन फंक्शंस, ठीक है। ये मैं देखो, ये तो आप कॉपी कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, कॉपी कर लो इसको, मैं अभी आपको और सिखा रहा हूं, don't worry. कर लिया कॉपी? यस सर। चलो अब मैंने आपसे कहा, ध्यान से सुनना बेटा, ध्यान से सुनना जी सर। मैंने आपसे कहा, ध्यान से सुनो बेटा, कि एक आपको मैंने एफ ऑफ एक्स दे दिया साइन एक्स, क्या दे दिया सर, साइन एक्स, और एक फंक्शन दे दिया मैंने आपको जी एक्स, और यह है बेटा एक्स स्क्वायर, ठीक है। <coughs> क्लियर है? हाँ सर। मैं अब आपको पता है बेटा ये भी और ये भी, ये मैंने दिए नहीं है बेसिकली, ये मैंने दिए नहीं है, भूल जाओ, अभी भूल जाओ कि मैंने आपको दे दिया, इसको भूल जाओ, ठीक है, भुला दो, लो भैया इसको भुला दिया सर, ठीक है, डन। मैंने आपसे कहा कि आपको एक फंक्शन एच एक्स दिया गया है, ठीक है, मैंने आपसे कहा ये आपको एक फंक्शन एच एक्स दिया गया है जो है sine x square, x square है, ध्यान रखना, ठीक है सर। एक आपको फंक्शन दिया गया है जी एक्स, है ना, पी एक्स ले लेते हैं इसको, साइन एक्स का स्क्वायर, ये साइन एक्स का स्क्वायर है, ठीक है। अब मैंने कहा प्रूफ करो ये कॉन्टिन्यूअस है, प्रूफ करो ये कॉन्टिन्यूअस है, इन दोनों को प्रूफ करो, दोनों अलग अलग चीजें हैं, मैं फिर बता रहा हूं दोनों अलग अलग चीजें हैं, ठीक है। This is बेटा एक्स का स्क्वायर, ये एक्स पे स्क्वायर लगा हुआ है, और ये बेटा पूरा साइन एक्स पे स्क्वायर लगा हुआ है, ठीक है, क्लियर है? हाँ सर। अब कैसे प्रूफ करेंगे सर, ये तो बड़ा खतरनाक सा लग रहा, खतरनाक नहीं है, बहुत आसान है एक्चुअली। ये जो ऊपर वाला फंक्शन, ये दोनों जो फंक्शन है, पहले ऊपर वाले की बात करते हैं, साइन एक्स स्क्वायर, एग्जाम्पल से ही समझाऊंगा मैं, ठीक है। साइन एक्स स्क्वायर, ये जो है ना क्वेश्चन, ध्यान से सुनो, ये जो फंक्शन आपको दिया ना साइन एक्स स्क्वायर, हाँ सर, ये फंक्शन बेटा दो फंक्शंस के कंपोजिशन से बना हुआ है, कंपोजिट फंक्शन, समझ रहे हो, कंपोजिशन फंक्शन का एक एग्जाम्पल है ये। कैसे बताता हूं, देखो ये अपना एच एक्स है, ठीक है सर, ठीक है। अब सुनते जाना मेरी बात, इसी के लिए सॉल्व करना शुरू करना है, इसी के लिए सॉल्यूशन शुरू कर रहा है। देखो अगर मैं कहूं तुम्हारे पास एक एफ एक्स है, फंक्शन एफ एक्स है, और एक फंक्शन तुम्हारे पास जी एक्स है, ठीक है, सोचना थोड़ा सा जी सर। मैंने तुमसे कहा कि बेटा यहां एक्स स्क्वायर है और यहां साइन एक्स है, ठीक है सर।
ठीक है, अपन ने आराम से कंपोजिशन फंक्शंस तो पढ़ा है ना, कंपोजिट फंक्शंस, ठीक है। चलो मैं तुमसे कहता हूं बेटा एफ ऑफ जी एक्स निकालो, फॉग निकालो, चलो एफ फॉग निकालो और फिर यहां पर गॉफ निकालो, ध्यान से सुनना, यहां पर गॉफ निकालो, ठीक है। और बाय the way निकालने से पहले, आगे चलने से पहले मैं तुमको एक चीज और बता दूं क्या, कि बेटा ये जो एफ एक्स है ना, एक्स स्क्वायर, ध्यान से देखो ये एक एक्स स्क्वायर है, ये एक पॉलिनोमियल फंक्शन है। क्या है बेटा, एक पॉलिनोमियल फंक्शन है। क्या है, पॉलिनोमियल फंक्शन। और पॉलिनोमियल फंक्शन तो रियल फंक्शन, मतलब पॉलिनोमियल फंक्शन तो कंटिन्यूअस होता है। तो हमने क्या करा, हमने इस पे लिख लिया बेटा ये क्या है सर, पॉलिनोमियल फंक्शन है। पॉलिनोमियल फंक्शन कंटिन्यूअस होता है, तो हमने लिख दिया continuous on all real number, हमने लिख दिया कंटिन्यूअस है। काहे पे कंटिन्यूअस है, मान लेते हैं x is equal to a पे कंटिन्यूअस है, x is equal to c पे कंटिन्यूअस है, क्योंकि पॉलिनोमियल फंक्शन है, ठीक है सर। फिर हमने देखा दूसरा वाला फंक्शन साइन एक्स, यार ये ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है। ये क्या है बेटा, एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है। क्या है, एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है। और ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, सारे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन कंटिन्यूअस नहीं होते, साइन और कॉस, साइन और कॉस जो है वो कंटिन्यूअस होते हैं। तो हमने लिखा है साइन एक्स जो है ना ये continuous function होता है। साइन एक्स क्या होता है सर, continuous function होता है रियल नंबर्स पे, ठीक है। तो हमने लिख दिया सर ये भी अपना क्या है, this is also continuous. अब ये दो एफ एक्स और जी एक्स दोनों क्या है, ये भी कंटिन्यूअस, ये भी कंटिन्यूअस। तो अगर इनको ऐड कर दें, अगर इनको ऐड कर दें, चलो दोनों को ऐड कर दें, for example sir f x plus g x कर दें, तो हमने पढ़ा है सर अभी f x plus g x करेंगे तो इसका आंसर जो भी आएगा x square plus sine x, क्या आएगा sir, x square plus sine x. तो सर दो continuous function को ऐड करके जो आंसर आएगा, जो फंक्शन आएगा वो भी क्या होगा, कंटिन्यूअस। तो बेटा ये फंक्शन भी क्या होगा, continuous at x is equal to a. अगर इनको सेपरेट कर दिया सर, अगर इनके बीच में माइनस लगा दिया, अगर इनके बीच में हमने माइनस लगा दिया f x minus g x, ये तो x square minus sine x, sir दो continuous functions हैं, एक्स स्क्वायर कंटिन्यूअस है, साइन एक्स कंटिन्यूअस है, दोनों का माइनस कर दो तब भी कंटिन्यूअस होगा ये पूरा का पूरा, मल्टीप्लाई कर देंगे तो भी कंटिन्यूअस, डिवाइड कर देंगे तो भी कंटिन्यूअस। याद रखना डिवीजन में थोड़ा सा अलग केस चलता है, ये बात ध्यान रखना थोड़ा सा, ठीक है, डन सर। अब सर यहां पर बात हो रही है फॉग, चलो फॉग निकालते हैं, ठीक है। अब फॉग निकाल रहे हैं एफ ऑफ जी एक्स, दो फंक्शंस है, एक एफ एक्स और एक जी एक्स, दोनों कंटिन्यूअस है, continuous functions का कंपोजिट फंक्शंस निकाल रहे हैं, ध्यान रखना सर, continuous function का कंपोजिट नंबर निकाल रहे हैं अपन, ठीक है, निकालो भैया। चलो तो sir f of g x, इसको क्या लिखते हैं sir, f of g x, है ना, ऐसे सॉल्व कर दे, कोई नई बात तो है नहीं है, ठीक है सर। तो एफ ऑफ जी एक्स, अब जी एक्स क्या है सर, जी एक्स है साइन एक्स, तो यहां लिख देते हैं साइन एक्स, ठीक है। अच्छा एफ ऑफ एक्स क्या है सर, एफ ऑफ एक्स है x square, f of x है अपना एक्स स्क्वायर। मुझे एफ ऑफ साइन एक्स निकालना है, तो अगर मैं एफ लिखूं और एक्स की जगह मैं लिख दूं साइन एक्स, मैं यहां लिख दूं बेटा साइन एक्स, एक्स की जगह साइन एक्स, तो यहां भी एक्स की जगह साइन एक्स, ये भी साइन एक्स हो जाएगा, एक्स की जगह साइन एक्स, एक्स का स्क्वायर तो साइन एक्स का स्क्वायर, तो ये क्या आ गया, ये आ गया सर साइन एक्स का स्क्वायर।
समझ गए? तो यार साइन एक्स का स्क्वायर जो है ये क्या है? ये तो एक कंपोजिट फंक्शन है, दो कंटीन्यूअस फंक्शन से कंपोज करके बनाया गया, ये तो एक कंपोजिट फंक्शन है। क्या है सर? ये तो एक कंपोजिट फंक्शन है, फॉग है सर, फॉग है ये तो। फॉग किसका? फॉग फॉर सर, फॉग है ये किसके लिए फॉग है? Fog for f x is equal to क्या है बेटा? F x is equal to कहां चला गया? X square and g x is equal to sine x. Sir f x और जी एक्स ये है, तो इनके हिसाब से फॉग निकाला तो ये तो फॉग आया। और कंपोजिट फंक्शन अगर आप बना रहे हो दो कंटीन्यूअस फंक्शन के, दो कंटीन्यूअस एफ एक्स सर क्या है? एफ एक्स एक्स स्क्वायर है, पॉलिनोमियल फंक्शन है, कंटीन्यूअस है यार ये तो याद रखना, पॉलिनोमियल फंक्शन कंटीन्यूअस होता है, साइन फंक्शन कंटीन्यूअस होता है, कॉस फंक्शन कंटीन्यूअस होता है, ये याद रखना है तुम्हें। मॉड्यूलस फंक्शन कंटीन्यूअस होता है। तो सर ये क्या है? ये तो एक पॉलिनोमियल फंक्शन है, कंटीन्यूअस है। ये क्या है? ये तो साइन एक्स साइन फंक्शन है, ये भी कंटीन्यूअस है। दो कंटीन्यूअस फंक्शन से जब हम कंपोज करके कोई फंक्शन बनाते हैं, फॉग आया ना ये, तो वो भी कंटीन्यूअस होता है। तो प्रूव हो गया बेटा, px is equal to sin x square is also continuous. Why? Because this function, given function is a composite function. It is a composite function. किन का composite function है? It is a composite function of two continuous functions which are fx is equal to x square, gx is equal to sin x. खत्म हो गया, हो गई बात। अच्छा, अगर गॉफ निकालें तो, अगर गॉफ निकालें तो क्या होगा बेटा? चलो गॉफ निकालते हैं सर। तो गॉफ को लिखेंगे g of fx, है ना सर, डन। अब fx क्या है? fx x square है, तो यहां लिखा g of x square, ठीक है सर। अब ध्यान से सुनना, gx क्या है? gx, क्योंकि g की बात हो रही है ना, तो gx लिखते हैं sir, gx। Sir gx है हमारे पास sin x। gx क्या है बेटा? sin x। अब मैं x square चाहता हूं, मुझे gx square की वैल्यू चाहिए, तो यहां x square लिख दिया। अगर यहां x square तो यहां भी x square, तो ये आ जाएगा sin x, नहीं सर x square, तो सर ये जी एक्स स्क्वायर हो गया। तो sin जी एक्स स्क्वायर की वैल्यू है sin x square, है ना, तो यहां लिख दिया बेटा sin और x square. तो सर ये जो वैल्यू आई है तो ये दी गई है, तो ये भी यार कॉम्पोजिट है। ये एफ एक्स और जी एक्स ये दोनों अलग अलग फंक्शंस हैं, दोनों continuous functions हैं। क्यों है वो मैंने आपको बता दिया। इन दोनों फंक्शंस का गॉफ है, एच एक्स जो है ये दो continuous functions का कॉम्पोजिट फंक्शन है, गॉफ है। तो अगर दो continuous functions का कंपोजिट फंक्शन बना दो, फॉग या गॉफ, तो वो दोनों क्या होंगे? वो दोनों भी कॉन्टिन्यूअस होंगे। ये है बस कॉम्पोजिट फंक्शन की थ्योरी, कॉम्पोजिट फंक्शन की कहानी जो मुझे आपको थी बतानी। क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। तो बेटा अगर आपने ये पांच चीजें याद कर ली, ये पांच चीजें ये पढ़ लेना बेटा ध्यान से, ठीक है। ये पांच चीजें अगर आपने याद कर ली, कौन सी पांच चीजें सर? ये एडिशन ऑफ continuous functions, दो continuous functions है, ऐड करो, जो आंसर आएगा वो भी कंटिन्यूअस होगा।
Subtraction of continuous function, दो, एक एफ एक्स एक जी एक्स है, दोनों कॉन्टिन्यूअस है, x is equal to a, x is equal to a पे दोनों का सब्ट्रैक्शन कर दिया, एक नया फंक्शन आएगा। जो नया फंक्शन आया इन दोनों कॉन्टिन्यूअस फंक्शन के सब्ट्रैक्शन करने पर वो भी कंटिन्यूअस होगा x is equal to a पर, ठीक है। मल्टीप्लिकेशन ऑफ continuous functions, एक एफ एक्स है एक जी एक्स है, दोनों कॉन्टिन्यूअस है, x is equal to a, x is equal to a पे, दोनों का मल्टीप्लाई कर दिया, एक नया फंक्शन आ गया। जो नया फंक्शन आएगा ना इस कॉन्टिन्यूअस और इस कॉन्टिन्यूअस के मल्टीप्लाई करने पर जो नया फंक्शन आएगा वो भी कॉन्टिन्यूअस होगा x is equal to a पे। सर ये देखो डिवाइड वाला, अब एक आपके पास एफ एक्स है जी एक्स है, दोनों कॉन्टिन्यूअस है, आप डिवाइड कर दो, बस ध्यान रखना नीचे जो आएगा वो जीरो नहीं होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जैसे f x upon g x आपने लिखा कि सर ये भी कॉन्टिन्यूअस है, चलो इसको डिवाइड कर देते हैं जी एक्स से, ये भी कॉन्टिन्यूअस है, तो सर ये भी कॉन्टिन्यूअस होगा f x upon g x. बस ध्यान रखना नीचे जो डिनोमिनेटर में है it should not be zero, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। X is equal to a जो आएगा ना ए, वो सारे रियल नंबर्स नहीं होंगे, उसमें से कुछ तो हटाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये डिवीजन का हो गया बेटा। नेक्स्ट प्लीज, फिर अपन ने कॉम्पोजिट फंक्शन पढ़ लिया, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कई क्वेश्चंस में लगने वाले हैं ये चीजें, addition, subtraction, addition of continuous function, subtraction of continuous function, multiplication of continuous function, division of continuous functions, composite functions का समझ रहे हो, दो continuous functions हैं, अगर उनका कॉम्पोजिट फंक्शन है तो वो भी कॉन्टिन्यूअस होगा। ये सारी चीजें लगने वाली हैं कई एग्जाम्पल्स में और कई क्वेश्चंस में, तो तमीज से पढ़ लो बेटा, तसल्ली से पढ़ लो, तरीके से पढ़ लो, ठीक है। सेशन को खत्म करते हैं, बहुत लेंथी नहीं करना है। अब अपन आगे बढ़ेंगे with some more examples, exercises और बढ़िया तरीके से कंप्लीट करेंगे, ठीक है। सेशन को लाइक कर दो, दोस्तों के साथ, अपने क्लासमेट्स के साथ शेयर कर दो, सो that वो भी बढ़िया पढ़ाई कर लें, समझ लें यार algebra ऑफ continuous functions को। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। जाने से पहले कुछ बातें Magnet Brains के बारे में कि Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है 100% free of cost high quality educational videos, जिनकी मदद से के ट्वेल्व वाले बच्चे जो किंडरगार्टन से लेकर class 12 CBSE board English medium में पढ़ाई कर रहे हैं, वो अपनी बहुत बेहतरीन वाली पढ़ाई कर सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट सारे वीडियोस आपको हम प्रोवाइड करते हैं इसी चैनल पर, इवन वेबसाइट और एप्लीकेशन पर भी आपको सारे वीडियोस प्लेलिस्ट के फॉर्मेट में अच्छे से अरेंज मिल जाएंगे, क्लास वाइज और सब्जेक्ट वाइज। और हिंदी मीडियम के बच्चे हमारे Magnet Brains Hindi medium YouTube channel पर जा सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं, जो क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की हिंदी मीडियम में है भाई। और UP board, MP board, Bihar board, Rajasthan board, Delhi board और इवन cbsE बोर्ड, ये सारे हिंदी मीडियम के बोर्ड्स जो हैं सारे केटर किए जाते हैं हमारे Magnet Brains Hindi medium YouTube channel पर। नोट्स अगर डाउनलोड करना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बेटा आपको एक लिंक दिया गया है, डायरेक्ट लिंक, जिस पर क्लिक करके आप सीधा नोट्स डाउनलोडिंग पोर्टल पे पहुंच जाओगे, जो बेसिकली हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है which is magnetbrains dot com, W W W dot magnet brains dot com. Application पे भी जाकर आप डाउनलोड कर सकते हो नोट्स अपने लिए, जो कि आपको गूगल प्ले स्टोर से मिल जाएगी, इंस्टॉल कर लेना। और बेटा हमारे पास six to twelve English medium and Hindi medium के सारे सब्जेक्ट्स के बढ़िया वाले नोट्स हैं जो एक्सपर्ट्स द्वारा बनाए गए हैं। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, till then happy learning, take care, bye.